अलवार को ऐसी एक कायराना हरकत में आतंकियों ने पाच बेकसूर मज़दूरों को मौत के घाट उतार दिया कश्मीर में अमन से बौखलाए आतंकी भारत की चवी बिगाडने का नया पेंतरा आतंकियों की एक और कायराना करतू पाच बेकसूर मज़दूरों को उतारा मौत के घाट पहले प्रवासी सेव्यपारी फिर प्रवासी ड्राइवर और अब प्रवासी मज़दूर जम्मू कश्मीर में मोधी सरकार द्वारा आइटिकल 370 हटाए जाने से बौखलाया अतंकियों ने अब राजे में बाहर से आ रहे लोगों को निशाना बनाना शुरू कर दिया है कुलगाम में पाकिस्तान प्रायोजित नापा कातंक वादियों ने मंगलवार को जम्मू कश्मीर में अपनी रोजी रोटी कमाने आए पांच बाहरी मजदूरों की हत्या कर दी जबकी एक अन्य मजदूर गंभीर रूप से जखमी है सूत्रों के मताबिक मारे गए सभी मजदूर पश्चिम बंगाल के मुर्शिदाबाद जिले के रहने वाले थे पर सिनाजवी आज से 20 सल पहले ही जाता था हमको दस बज़े फून किया था था में से बोला कि आपका गाउं का सागोट दिखना का जो कसमे काम पे गया है हमला हो गया हमारा गाउं का पांच अगमी जित हो गया है आतंकियों ने अपने इस कायराना हमले को उस दिन अंजाम दिया जब घाटी में यूरोपिये सांसदों का एक बड़ा प्रतिनिदी मंडल हलात का जायजा लेने आया हुआ है जाहिर तोर पर आतंकियों कि ये पुर जोर कोशिश है किसांसद कश्मीर में बडलते हालात के बारे में गुड न्यूज दुनिया को ना सुनाए जबकि वो खुद इस बात को भूल चुके हैं कि सेना ऐसे तमाम साज़िश करता आतंकियों को चन चन कर जहन्नुम पहुचा रही है जैसे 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 जम्मू कश्मीर के अलग केंदर शासिप प्रोदेश बनने की डेडलाइंग यानी 31 अक्टूबर करीब आती जा रही है आतंकियों के होसले उनकी कायराना हरकतों के जरिये और बढ़ते जा रहे हैं बीते 15 दिनों की ही बात करें तो आतंकी अब तक घाटी में चार ट्रक ड्राइवरों, एक सेब कारोबारी और दूसरे राज्ये से आए छे मज़दूरों की हत्या कर चुके हैं दो दिन पहले ही सोमवार को आतंकियों ने सोपोर में बस स्टैंड पर ग्रेनेड हमला किया था जिसमें एक आम नागरिक की मौथ हो गई थी जबकि 19 लोग जखमी हुए थे आर्टिकल 370 हटाए जाने के बाद अपनी अथक महनत और तयारी से कश्मीर में अमन और शांती पैदाकर सुरक्षा बलों ने एक बड़ी काम्याबी हासिल की है लेकिन जब तक कश्मीर से आतंकियों का संपूर्ण सफाया नहीं हो जाता ये मिशिन अधूरा रहेगा इसलिए आतंकियों को आम जनता में खौफ पैदा करने से रोकने के लिए अब सरकार को भी आतंकियों के खिला ओप्रेशन ओल आउट की जरूरत है